हाई गाईज कैसे हैं आप सब आई होब बहुत अच्छे होंगे आई होब सभी की जो प्रिप्रेशन है वह बहुत अच्छे ढंग से कर रहे होंगे हमारे साथ तो आप लोगों को बच्छा में बताना चाहूंगा कल एक मिस्टेक हो गया था वीडियो में कल बच्छा 189 के बा Ale 국er करने उसके बाद ही कमेंट खेना तो सभी बच्छे जो है को करना है कमेंट में आंसर देना और कोई भी बेक्षा जो है सकिप करकर कर कर नहींанे देखना हैं पूरी तरीके से पूरा वीडिए भीडियो देखना आप लोगोगो च्लिए से आधर को प iciट शे होर्मोन किसके द्वार खो जागया हूर्मोन पहला ओप्षिन वाट्सन एन निक दूसरा और बैंटिंग एंड बेस्ट चौत्व और हर गोबिन्द खुराना कौन सा आप्षिन यहां पर सही है सिधा सिधा प्रशन यह बनाया जा रहा है कि हर्मोन का खोज सबसे पहले किस यह नहीं होगा यह भी नहीं होगा यह भी होगा तो हर्मोन सबसे पहले बच्चा सबसे पहले खूजाग सबसे पहले हार्मोन हो होस्क्राइब नगने की लिए रिश्ट discovered hormone सबसे पहला hormone कौन सा झौझा गया तो option अ हमारे पास insulin है option B is secretion है options c glucose and option D is di oxytocin है कौन सा option इसमें सही हैं तो इसका जो right आंसर हो जाएगा बैच्चा आप लोग को बताना है comment में इसका जो right answer हो जाएगा बैच्चा वो यह होगा सेक्रेटीन यह दोनों इन्पॉर्मोन किसके दौरा खो जा गया और सबसे पहला हॉर्मोन जो है वह कौन सा खो जा गया ठिकना यह दोनों इन्पॉर्मोन प्रेशन आप लोगों को याद रखना है चलो पर चागला प्रेशन को देखना है प्रेशन को पड़नार कमेंट में अंसर देना है निमलिखित में से कौन रसाइनिक संदेह वाहक के रूप में कार्य करता है में जाना जाता है विच आप दी फॉलविंग इज नॉन एज दि केमिकल मेसेंजर आप लोगों ने वाटसे मेसेंजर फेस्वुक मेसेंजर इंस्ट्रागराम मेसेंजर तो देखा होगा यहां पर पूछा जा रहा है केमिकल मेसेंजर के रूप में कौन जाना जाता है पहला आप्शन पसीना स्वेट दूसरा आप्शन एंजाइम तीसरा आप्शन हार्मोन और चौथा आप्शन प्य कि एंजाइम नहीं होगा पसीना नहीं होगा और पिटिट्री ग्रन अगला प्रशन पर नहीं कि निल कि तम या निकि विच्राइल इन नहीं कि यानिकि जाना जाना सा इसमें से आप लोग को कल की वीडियो में मैंने बताया था मास्टर ग्रंथी किसे कहा जाता है उसका जो राइट आंसर हो जाएगा बच्चा वो हो जाएगा कौन प्यूस ग्रंथी पिट्यूटरी ग्लैंड और सास में यह भी बताया था यह हमारे शरीर की सबसे चोटी ग् सबसे बड़ी ग्रंथी कौन सी है हमारे शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथी लीवर होती है साथ में आपको यह भी बताना है कि हमारे शरीर की सबसे चोटी कोशिका कौन सी होती है और मनुश्य के सबसे बड़ी कोशिका कौन सी होती है सबसे चोटी कोशिका के बारे में बताना है और कोशिका के अध्यनों को क्या कहा जाता यह भी बताना है कोशिका का निर्मान यानि कोशिका खोज किस बन्दे ने किया यह उत्या सातर तो बत्चा कैसा लगा है आप लोगों को स्वेयंस मेरे साथ कई सी है और को आप नहीं घर यह करते हैं तो चूटेसं अनए जितने मंबर जितने में ञ Feld तो टोटल लर्निंग और टोटल प्यूर एजिगेशन पे वो क्या करेंगे वीडियो उसको बच्छा लाइक करना है वीडियो को लाइक करना है ज्यादा शेर करकर ही हम अपने बात को लोग तक रख सकते हैं और लोग जो हैं डिफेंट इस स्टुएंट्स इस चीज का फायदा उ करिए निमलिखित में से कौन सी अंतास्तरावी ग्रंथी मस्तिष्क में उपस्थित हैं समझ रहे हो कौन सी एंडोक्राइन ग्लैंड्स जो हमारे ब्रेंड में उपस्थित है वो पूछा जा रहा है इंग्लेश में पढ़ते हैं जड़ा विच आप दी फॉल्विंग एन्डोक्राइन ग्लैंट्स जीजर प्रैसколь पुछा जारे कि कौन-कौन socially अनतास्तरावी ग्रंथिया हैं जो हमारे मस्तिस्क पाया जाता है हमारे मस्तिस्क में पाया जाता है पहला ऑपशन हई अपृट एपृत taper तो बच्चे मेरी वीडियोस को रेगुलर फॉलो करते हैं न वह इस प्रशन का आंसर दे रहे हैं क्योंकि सोट कि मैं आई से लगभग दो चार दिन पहले मैंने यहां पर लिखा था और ब्रेन लिखा था और मस्तिश्क मां कौन कून से है ग्लैंट साया जात है उनका भी मैंने लिखा था यदि इन टीनों ग्लैंड को तो जो बच्च उस प्रशन को ध्यान के सुने यह प्रशन को ठाविट हर्मोन को नियूरो हर्मोन कहते हैं यानिकी कि किसके दो आर्त रावित यानि कि हॉर्मोंन सेखरेटेटेटेट राई ड merging हो इन चारओं में से किसके दो आरत रावित हम लोग नियरो हार्मोन कहा जाता तो जो बच्चे अगर ग्लैंड को अच्छे तरीके से पढ़े होंगे वो बता देंगे इसमें से कौन सा ऐसा ग्लैंड है जो नीरो हॉर्मून की सेक्रेशन करता है नीरो हॉर्मून को स्तरावित करता है इसका जो राइट आंसर हो जाएगा बच्चा हाइपोथेलमस हो जाए है ठीक है तो चलिए बच्चा आगे पढ़िए प्रशन को एक संताने प्रशन को पढ़ना है तो प्यूस ग्रंथी से स्त्रावित होने वाले हॉर्मोन के स्त्राव को कौन नियंत्रित करता है पूश रहा है कि प्यूस ग्रंथी से जो हॉर्मोन का हॉर्मोन जो स्त्रावित होत कडह करता है उसहार्मोन को नियंतित कौन करता कंट्रोल कौन करता ये प्रश्न को पूछा जा रहा है इंग्लिश में पढ़ देते हैं कि इंग्लिश में लिखा नहीं गया बच्छा तरीके से लगता है संथेश्च और से क्रेशन अप ट्यूटरी हॉर्मोन और कंट्रॉल भाई चलो ठीक है कोई बात नहीं लिखो देखो सिंथिस यानिके बनान एक स्त्राव करता है नित आप लोगो को बताया गया है अब लोगो सो लाइन टूरान लिखाया है हूँ कॉन कंट्रोल करता है बताओ कि जरा आफॉथालमस कंट्रूल करता है इसको ऑप्षन D हो जाएगा ठीक ना पिट्यूटरी ग्रंथी यानि कि पिट्यूटरी ग्लैंड के दोवारा जो हर्मोन का स्त्रावन होता जो हर्मोन का निर्मान किया जाता है उस हॉर्मोन को कौन कंट्रोल करता है हाइपोथ हैलमस कंट्रोल करता है कौन कंट्रा करता है तो हाइपोथ हैलमस कंट्रोल करता है अगला प्रशन को पढ़ना अगले प्रशन को परना निमलिखित में से कौन सी निमलिखित में से कौन सी अंतस्त्रावी ग्रंथी हमा कौन सी ऐसी एंडोक्राइन ग्लैंड से जो नर्वस सिस्टम का भी पार्ट है नर्वस सिस्टम का भी पार्ट है कौन सी है आप लोग बता सकते हैं कौन सी है इसमें से आप लोग बता सकते हैं तंत्री का तंत्र का भी कह भाग है कौन से हैं इसका भी जो राइट आंसर हो अभी एक part है तंत्री का तंत्री यानिकी नर्वस सिस्टम का भी बचाए एक part है ओके चलिए बच्छा प्रशन को पठना है और साथ साथ में अंसर भी दिना है क्या होगा प्रश्ण कहा रहा है आज के सेकेंड लाष्ट प्रशन अंतास्त्रावी ग्रंथी के संबंध में कौन गलत हैं एंडोक्राइन ग्लैंड के रिगार्डिंग संबंध में कौन सा गलत स्टेटमेंट कहा गया है यहां पर ठिकना यानि कि कि विच आफ दी फॉल्विंग इनकरेक्ट रिगार्डिंग एंडोक्राइन ग्लैंड अंतास्त्रावी ग्रंथी के संबंध में कौन सा यहां पर जो है स्टेटमेंट गलत है तो पहला क्या कह रहा है यह नली का विहीन ग्रंथी है ओके सहीए बच्चा कि जितनी कि जितनी जि जितने यह नहीं होता यह गलत स्टेटमेंट यह गलत स्टेटमेंट गलाथ संब्सक्राइब अलिकर युक्त ग्रंथी नहीं उता है और अगला देख लेत लेते हैं श Casoy ऑप्ष्न देख लेता एंडोक्राइन ग्लैंट्स यानि अंतरस्त्रावी ग्रंथियां के दुवारा जिस केमिकल सबस्टान्स जिस केमिकल प्रदात का जो निर्मान होता है उसको हम लोग क्या कहा जाता है हॉर्मोन कहते हैं यह भी स्टेट्मेंट सही है हमारा आं अगे कि डि अप्शिन का कहा रहा है यह अपना च्राव रख्ट में मुक्त करती यह भी लाइन लिखाया गया हैह साधर और नहीं तो चलिए बच्चाइल दो सोवा प्राशन आपके सामने लिखा हुआ है और आप लगों कहा करना आंसर देना है बच्चा आंसर देना है ठिकना क्या पुष्रा दैस हर्मो नीद को प्रेडित करता है यानि कि नीद को प्रेडित करता है यह जो जाएगा बच्चा आप्शन चाहिए क्या हो जाएगा और इस ग्रंथी को सरद इस हॉर्मून को कौन बनाता है पीनिय ग्लैंड ठिकना इस हॉर्मौन का निर्मान का निर्मान कौन करता है तो पीनियल ग्रेंड करता है तो बच्चा आज हमने इस टारगोट को अचीव कर लिया है लगभख बाइलोजी के आज तक हमने रोज दस-दस प्रशन कर रहे हैं इतना पहुच गए हैं दोसो प्रशन आज तक कर लिया है और यह ग्रेंटी देता हूं बच्चा मैं यह वे दोसो प्रशन है ना जो सीधे सीधे आगर आप करते हो और फ्यूचर में कराने वाला हूं उसमें से यह समझ रोओ आप सब बाइलोजी के जो एक रुक्रेस्चन है ना वो छूट नहीं पा पहुँश सकें और मैं सिर्फ बात करना इतना बाइलोजी का इतना मैं कमिस्टिक कराने वाला हूं इतना मैं मैं कराओंगा ठेक ना तो चलिए बच्चा आज के लिए इतना ही आज हमारा जो है दोसर प्रशन पूरा हो चुका है कल फिर आएंगे फिर हाजिर होंगे आपके साथ जो बच्चे इस चैनल को पहली बार देख रहे हैं वो चैनल को लाइक करेंगे सब्सक्राइब करेंगे वीडियो को लाइक करेंगे चैनल को सब्सक्राइब करना है और साथ साथ में वीडिय तरीके स्त्यारी होगा आप लोगों बच्चा फुरी आफ कोश्ट जो है इस तरीके स्त्यारी आप लोगों कि करा देंगे कि प्रस्चन पेपर में छूटेगा नहीं और और ऐसा नहीं कि आए यह बी सीडी पढ़ा कर काख़ा कर चलेंगे क्वालिटी एजुकेशन जितने भी आप लोगों को यह बी पता होता है कि किर से अर्म को देख लोगे तो वहां प्रस्चन तो सभी का लेवल में लेकर आता हूं तो तब तक के लिए खुश रहाना है और